Hello and welcome to my channel spreading Gyan. एक बार फिर से हाजिर हूँ दोस्तों आप लोगों के लिए SUJAS सार जुलाई 2022 के कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट लेकर। बात करेंगे आज हम मनरेगा के बारे में दोस्तों, मिड डे मील के बारे में, शिक्षा का अधिकार और राजीव गांधी स्कॉलरशिप के बारे में दोस्तों। तो चलते हैं हम सीधा, पहले बात करेंगे मनरेगा के बारे में दोस्तों। मनरेगा अधिनियम कब आया था दोस्तों? 23 अगस्त 2005 को। जब ये अधिनियम आया था दोस्तों तो उस टाइम इसका नाम क्या था? ये इस टाइम नाम था दोस्तों नरेगा। क्या नाम था? नरेगा दोस्तों, ठीक है। National rural employment guarantee act दोस्तों, ठीक है। ये स्टार्ट हुआ था कब? आपका एक्ट आने के बाद में 2 फरवरी 2006 को स्टार्ट हुआ था। जब स्टार्ट हुआ था तो कितने जिलों के अंदर स्टार्ट हुआ था दोस्तों? 200 जिलों के अंदर स्टार्ट हुआ था। संपूर्ण रूप से ये लागू हुआ था 1 अप्रैल 2008 को दोस्तों। कब लागू हुआ था? 1 अप्रैल 2008 को। इसका रीनेम पुनर्नामकरण कब किया गया दोस्तों? पुनर्नामकरण इसका किया गया 2 अक्टूबर 2009 को मनरेगा इसका नाम रखा गया दोस्तों। क्रियान्वयन कौन करता है इसका? इसका क्रियान्वयन करता है ग्राम पंचायत। कौन करता है? ग्राम पंचायत, ठीक है। चलते हैं आगे। इसके तहत आपको 100 दिन का रोजगार मिलता है। कितने दिन का? 100 दिन का। अगर सूखे की कंडीशन बनी हुई है तो 50 दिन का अतिरिक्त रोजगार मिलेगा, ठीक है। बजट 22-23 के अंदर 2022-23 का जो बजट था उसमें RAJASTHAN गवर्नमेंट ने 25 दिन का अतिरिक्त रोजगार देने की घोषणा की थी, जिसका पूरा खर्चा, जो पूरा एक्सपेंडिचर है वो कौन देगी? RAJASTHAN सरकार देगी दोस्तों, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं RAJASTHAN गवर्नमेंट ने 21-22 में, उससे जस्ट पिछले साल बजट 21-22 में घोषणा की थी कि सहरिया और कथौड़ी और विशेष योग्य जन को कितने दिन का मनरेगा के तहत 200 दिन का रोजगार दिया जाएगा। कितने दिन का? 200 दिन का रोजगार दिया जाएगा, ठीक है। महिलाओं को आरक्षण कितना है मनरेगा में? 33%। कितना? 33%। RAJASTHAN में महिलाओं को आरक्षण कितना है? 50%। दोनों फैक्ट याद रखने हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। इसमें आपका जो जॉब कार्ड बनेगा वो कितने दिन में बनेगा? 15 दिन में। 15 दिन में आपका जॉब कार्ड बन जाएगा दोस्तों, ठीक है, अप्लाई करने के बाद में। अगर आपका जॉब कार्ड 15 दिन में नहीं बनता है दोस्तों तो आप किसके? बेरोजगारी भत्ते के हकदार होंगे। क्लियर है। इसके बाद में 5 किलोमीटर की परिधि में आपको काम दिया जाएगा और अगर 5 किलोमीटर की परिधि में नहीं दे रहा है तो 10% आपको जो आपकी मजदूरी है उसका एक्स्ट्रा मिलेगा आपको। इसका सामाजिक अंकेक्षण किसके द्वारा होता है? ग्राम सभा के द्वारा। किसके द्वारा? ग्राम सभा के द्वारा, और वर्ष में 2 बार। क्रियान्वयन कौन करता है? ग्राम पंचायत। अंकेक्षण कौन करता है? ग्राम सभा। अकुशल श्रमिकों की मजदूरी कितनी है इसके अंदर? 221 रुपये। और मेट की मजदूरी कितनी है इसके अंदर? 235 रुपये। 100% महिला मैट दोस्तों कहाँ पे है? भीलवाड़ा में। 100% महिला मैट क्या है दोस्तों? भीलवाड़ा में। मैट क्या होता है? It is supervisor.
मैट मतलब सुपरवाइजर होता है दोस्तों, क्लियर है। और मैट बनने के लिए क्या होता है, आपको मनरेगा में 50 दिन का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप मैट बन सकते हो, ऐसे मैट नहीं बनाएंगे आपको, ठीक है दोस्तों। अगर कुछ अदर फैक्टर के बारे में बात करें तो मनरेगा, मनरेगा योजना किस लिए स्टार्ट की गई थी? आपका संविधान के भाग किसमें? चार में। किसमें? चार में। डीपीएसपी है आपके संविधान के भाग चार में, directed principle for state policy, ठीक है दोस्तों। इसका जो आपका आर्टिकल है उसके अंदर आर्टिकल 41 के तहत उसको लागू करने के लिए ये मनरेगा की योजना स्टार्ट की गई दोस्तों, आर्टिकल 41 के तहत, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं। दूसरी योजना है मिड डे मील। क्या है? मिड डे मील कब स्टार्ट हुई थी आपकी? 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में दोस्तों। कब स्टार्ट हुई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में दोस्तों, 1995 में। अगर बैकग्राउंड में जाए तो सबसे पहले कहाँ पे स्टार्ट हुई थी ये? 1930, कब? 1930 में। कहाँ पे? पुदुचेरी में दोस्तों, ठीक है, पुदुचेरी में स्टार्ट हुई। उसके बाद दोस्तों 1960, ये स्वतंत्रता के बाद है, आफ्टर इंडिपेंडेंस सबसे पहले कहाँ पे स्टार्ट हुई थी? तमिलनाडु में दोस्तों, ठीक है। संपूर्ण केंद्र सरकार ने इसको कब स्टार्ट किया था? 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में आपका 1995 के बाद में आपका दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश दिया था 2001 में। सुप्रीम कोर्ट के आदेश से फिर ये संपूर्ण भारत में स्टार्ट हो गई। इसके तहत पका हुआ गर्म भोजन कब मिलना शुरू हुआ? सितंबर 2004 में दोस्तों, सितंबर 2004 में। इसमें लाभार्थी कक्षा 1 से 8 तक के छात्र होते हैं। क्रियान्वयन किसके द्वारा किया जाता है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। और ये किसके अंडर में काम करती है दोस्तों? NFSA, national food security act 2013, उसके तहत ये चलती है दोस्तों, ठीक है। इसके अंदर जो आपके 1 से 5 तक के छात्र होंगे उनको कितनी? 450 कैलोरी और 12 ग्राम प्रोटीन, ठीक है दोस्तों। और 5 से 8 तक के जो रहेंगे उनको 700 कैलोरी और कितना? 20 ग्राम प्रोटीन, 700 कैलोरी और 20 ग्राम प्रोटीन इसके तहत मिलना चाहिए। आगे चलते हैं, बात करते हैं अपने अगले योजना की। ये है आपका निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिनियम। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिनियम दोस्तों, ये अधिनियम कब आया था आपका? ये अधिनियम आया था दोस्तों 2009 में। कब आया था? 2009 में। याद रखना है तो याद रखिए 26 अगस्त 2009 को ये अधिनियम आपका पारित हो गया था। लागू कब हुआ था? 1 अप्रैल 2010 से। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, 1 अप्रैल से आपका नया सेशन शुरू होता है तो उसके तहत ये 1 अप्रैल 2010 से लागू हो गया था। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या है, 25% जो आपके निजी विद्यालय रहेंगे दोस्तों उनमें छात्रों को आरक्षण मिलेगा, 25%। ठीक है, निजी विद्यालयों में आरक्षण मिलेगा। परंतु सुप्रीम कोर्ट ने एक बात कही थी आपके दोस्तों, कब कही थी? सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो आपके अल्पसंख्यक है, है ना, कुछ होते हैं ना अल्पसंख्यक आपके स्कूल्स होते हैं ना, उनमें ये नहीं है, अल्पसंख्यक स्कूल में ये नहीं लागू होगा दोस्तों। क्लियर है, अल्पसंख्यक स्कूल में ये नहीं लागू होगा दोस्तों। इससे रिलेटेड और कुछ फैक्टर्स की बात करते हैं दोस्तों। तो right to education act, right to education act, right to education act कब आया था दोस्तों आपका? राइट टू EDUCATION एक्ट आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, 86 अमेंडमेंट कब आया था? 2002 में आया था दोस्तों। इसमें क्या था? आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया था। क्या जोड़ा गया था? आर्टिकल 21 ए संविधान के अंदर जोड़ा गया था और इसमें 6 से 14 वर्ष के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया था। एक्ट बना दिया गया था, ठीक है, राइट टू EDUCATION एक्ट है ये, आर टी ए है दोस्तों, ठीक है, right to R T E, right to education act, ठीक है दोस्तों। ओके, आगे चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं अगली योजना की, Rajiv Gandhi scholarship for academic excellence. Rajiv Gandhi scholarship for academic excellence दोस्तों कब घोषणा हुई थी? 20 अगस्त 2021 को दोस्तों। कब? 20 अगस्त 2021 को। स्टार्ट कब हो गई? घोषणा होने के थोड़े टाइम बाद ही 5 अक्टूबर को ये स्टार्ट हो गई। इसमें छात्राओं को आरक्षण, फीमेल्स को, जो बालिकाएं होती हैं उनको आरक्षण कितना है दोस्तों? 30% है। कितना? 30%। इसकी पात्रता क्या है दोस्तों? 8 लाख से कम आयु के जो परिवार होंगे, 8 लाख से कम आयु के जो परिवार होंगे दोस्तों, उनकी एनुअल इनकम है, ठीक है, वार्षिक आयु, वार्षिक आय अगर 8 लाख से कम है तो उनको ये मिलेगा दोस्तों। इसमें क्या है दोस्तों, लॉटरी के द्वारा 200 छात्र प्रत्येक वर्ष 200 छात्रों को चुना जाएगा दोस्तों, और उनको कहाँ पे, उनको 150 वर्ल्ड की ग्लोबल यूनिवर्सिटी, ग्लोबल यूनिवर्सिटी है, ठीक है, ग्लोबल यूनिवर्सिटी में उनको EDUCATION के लिए भेजा जाएगा दोस्तों। क्लियर है? ओके दोस्तों, thanks for watching and subscribe. Thank you, good day.